हमारे यहाँ उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से जाना जाता है। देवभूमि तो ये है ही, साथ ही साथ यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता अनुपम छटा बिखेरती है, जिसे देखने के लिए हजारों पर्यटक यहाँ आते हैं। यहाँ न सिर्फ पर्यटक आते हैं बल्कि आज महिलाओं के उत्थान के लिए भी ये जाना जाता है। Himalayan action research centre Kaleshwar जनपद चमोली एक ऐसा संस्थान बनकर उभरा है जो महिलाओं के उत्थान के लिए प्रयासरत है, जो महिलाओं को इकट्ठा करके समूह बनाकर उन्हें माल्टा का जूस, अचार, चाय और मुरब्बा का रस बनाना सिखाकर आत्मनिर्भर बना रहा है। क्या है ये संस्था, कैसे काम करती है, इस बारे में जानने के लिए हमने बात की यहाँ के प्रबंधक से।
पर्वतीय क्षेत्र की कृषि दूसरे इलाकों से पूर्णतः भिन्न है। यहाँ की भौतिक भौगोलिक संरचना, कृषि जलवायु और ग्रामीण क्षेत्रों की सामाजिक आर्थिक स्थिति मैदानी इलाकों से पूरी तरह अलग है और इसीलिए अपेक्षाकृत यहाँ की कृषि कठिन है।
इस पूरे जनपद में माल्टा एक बहुत बड़ी मात्रा में पैदा होता था, लेकिन उसका बाजार भाव किसानों को नहीं मिल पाता था। फिर हमने इसको यहाँ पे जो जो गांव थे उन गांव में स्वयं सहायता समूह का गठन करके लोगों को जोड़ने का प्रयास किया और उनको ये सिखाया कि इस माल्टे से कैसे हम पैसा कमा सकते हैं, कैसे अपनी आजीविका चला सकते हैं और माल्टे का प्रसंस्करण का कार्य यहाँ पे महिलाओं के द्वारा शुरू करवाया गया। आज हम देखते हैं कि माल्टा से आठ तरह के प्रोडक्ट तैयार हो रहे हैं जो कि पहले नहीं होते थे। माल्टा स्क्वैश, जो माल्टे के छिलके होते हैं, उसका भी उपयोग इन महिलाओं द्वारा किया जाने लग गया है। माल्टे के छिलके से जो फेस पैक है वो आज बाजार में जा रहा है। माल्टे के आरटीएस, जो कि जिस तरीके से अन्य कंपनियों के ब्रांड बाजार में आते हैं, उसी तरीके के माल्टे का उत्पाद यहाँ पे तैयार किया जा रहा है। वर्तमान में इस पूरे ज़िले में 215 स्वयं सहायता समूह सक्रिय होकर उत्पादन का काम कर रहे हैं। दूसरा, इस क्षेत्र में ये देखा गया कि जब गांव में हम उत्पादन की बात कर रहे थे शुरुआती दौर में, तो गांव वाले ये कहते थे कि इस पूरे इलाके में जंगली जानवर आते हैं जो फसलों को बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं। तो हमने शुरू किया गांव वालों के साथ मिलकर के तुलसी का उत्पादन। तो तुलसी को न तो गाय खाती है न बंदर खाता है और इससे जो है लोगों को पैसा मिल रहा है। पूरे इलाके में हम देखते हैं तो 25 हेक्टेयर में इस साल तुलसी का उत्पादन हुआ है। 800 क्विंटल तुलसी यहाँ पे पैदा की गई है। 200 स्क्वायर मीटर से 4 क्विंटल औसत तुलसी के पैदावार है और जो कोऑपरेटिव 700 रुपया पर क्विंटल के हिसाब से किसानों के साथ बाईबैक करती है। तो इससे पूरे इलाके में तुलसी का उत्पादन बढ़ा है, लोग तुलसी की तरफ आगे बढ़े हैं और उनकी इनकम बढ़ी है। इस तरीके से हम तुलसी से देखें इस साल तो साढ़े चौदह लाख रुपए किसानों के पास गया है।
तो ये तो थी हिमालयन एक्शन रिसर्च सेंटर के प्रबंधक से बातचीत। लेकिन अब आइए आपको मिलवाते हैं उन महिलाओं से जो इससे फ़ायदा उठा रही हैं। किस तरीके से ये इन्हें प्रशिक्षित करके इनकी आय में वृद्धि करने के लिए एक सहारा बनी हुई है और किस तरीके से ये महिलाएँ आज आगे बढ़ रही हैं और किस तरीके से घर चलाने के साथ साथ ये अपने कारोबार में भी सफल हो रही हैं। आइए जानते हैं इन महिलाओं से।
हमारा समूह जब से खुला है, सबसे पहले तो हमारा पाँच महिलाओं का समूह है। हम इससे पहले कभी भी मतलब महिला मंगल दल की बैठक करते थे, लेकिन हमने समूह नहीं बना रखे थे। जब से हम, हमारे हार्क वाले हमारे बीच आए और उन्होंने हमको समझाया कि समूह बनाओ और फिर हार्क में, हार्क से जुड़ो, तब हम, वो हमारे बीच आए और हमको समझाया कि कैसे समूह बनते हैं। हमारा पाँच महिलाओं का समूह है। हम प्रत्येक महीने मासिक बैठक करते हैं। हमारे दो रजिस्टर हैं और तब हमने सीखा कि कैसे प्रस्ताव बनते हैं, कैसे बैठकें की जाती है और मासिक, कैसे मासिक बचत की जाती है। हम प्रत्येक महीने सौ सौ रुपये जमा करती हैं प्रत्येक महिलाएँ। इससे हमारी जो आमदनी है वो बचत भी हो रही है और जब हमारे हमारे पास पैसा बहुत ज़्यादा भी हो जाता है तो हम यहाँ जूस पर लगाते हैं पैसे, जिससे हमको प्रॉफिट मिलता है यहाँ पर काम करने से। उससे हमें फ़ायदा भी होता है और दूसरा हमें सीख भी जाते हैं कि कैसे जूस बनता है। दूसरी बात है कि हम तुलसी उत्पादन नहीं जानते थे, फिर हमें यहाँ यहाँ से बीज मिला और हमने तुलसी थोड़ा थोड़ा लगाई। पहले तो हमें पता नहीं था कि इसका फ़ायदा इतना है, लेकिन जब हमें इसके फ़ायदे के बारे में पता चला तो हम प्रत्येक महिलाओं ने खूब उत्पादन तुलसी का इस साल किया। उसके बाद हमें तुलसी से एक तो हमें पैसे मिल गए और दूसरे हम जब यहाँ काम करते हैं तो उस पर भी हमें रोज़गार प्रतिदिन मिलता रहता है। और जब हमारे यहाँ जंगली बेल होते थे, हम उन उनका फ़ायदा नहीं जानते थे, अब हम यहाँ वो बेलों को भी लाते हैं और उनका जूस भी बनाते हैं।
हमने स्वयं सहायता समूह को समिति में गठन कर रखा है। सब हमारी समिति का गठन 2009 में हुआ। हमारे हम ये समिति में सत्ताईस समूह हैं। इसके अलावा और समूह हैं जो हम जहाँ से उत्पादन करते हैं। यहाँ पर सत्ताईस समूह उत्पाद करता है। यहाँ पर महिलाएँ माल, माल्टा इकट्ठा करके उत्पाद गाँव से इकट्ठा करते हैं और यहाँ पर उत्पाद करते हैं। जो माल्टे से हमको माल्टा स्क्वेश तैयार किया, माल्टा स्क्वेश तैयार करते हैं, माल्टा फेस पैक तैयार करते हैं और माल्टा मामलेट तैयार किया जाता है। इसके अलावा समूह के द्वारा आंवला इकट्ठा करते हैं। आंवले से अचार और ये स्क्वेश बनाया जाता है और जो जंगल में बेल होता था उसको यहाँ पर समूह, स्वयं सहायता समूह के द्वारा इकट्ठा किया जाता है और महिलाएँ यहाँ पर इकट्ठा करने के अलावा इसमें जूस तैयार करती हैं, जिससे यहाँ पर उनको अच्छा रोज़गार उत्पादन वो जंगल से इकट्ठा करके उसमें उत्पादन में उनको पैसे मिलते हैं और स्क्वेश में अपने खाते के पैसे लगाते हैं। इस तरह से उनको महिलाओं को समूह की महिलाओं को फ़ायदा देते हैं।
और तुलसी का उत्पादन, खेतों में तुलसी का उत्पादन महिलाएँ कर रही हैं, जिससे उनको अच्छा फ़ायदा हो रहा है। यहाँ पर रोज़गार भी मिल रहा है। इस समय महिलाओं ने, हमारी समिति में महिलाओं का, जितना महिलाओं का फ़ायदा हुआ, चालीस लाख तक का फ़ायदा हुआ है और महिलाओं को अच्छा रोज़गार मिला।
पहले हम महिलाएँ कुछ भी नहीं जानती थी घर में, केवल एक समूह ही बनाना एक महिला मंगल दल का ही समूह बनाना सीखा था। लेकिन जब से हम इस समिति से जुड़े तो हमने रोज़गार सीख, सीखा। यहाँ अनेक मशीनों से हमें उपलब्धि हुई कि मशीनें कैसे चलाते हैं, कैसे मशीनों में कार्य किया जाता है। सबसे पहले तो हम जब यहाँ आए तो तब तक तो हमें ये पता भी नहीं था कि मीटिंग में कैसे बैठा जाता है, कैसे बोला जाता है। लेकिन जब हम इस समूह से, इस समिति से जुड़े तो हमें ये पता चला कि हमको मीटिंग में कैसे बोलना चाहिए या कैसे उसका संचालन करना चाहिए। फिर दूसरी बात है कि हमारे यूनिट में सबसे पहले सफाई का ध्यान ज़्यादा दिया जाता है। जैसे जो प्रोजेक्ट वो बनता है उसमें एप्रिन एप्रिन, ग्लव्स, ये सारी चीज़ों को पहले पहनाया जाता है। उसके बाद हम जो भी काम करते हैं तब करते हैं। फिर उसके बाद हमें समिति के उस शैक्षणिक भ्रमण के लिए भी बाहर ले जाया जाता है। जैसे कि हिमा पहली बार हमें हिमाचल में ले जाया गया, जहाँ हमें यह वहाँ दे करके हमें यह मिला कि हमें कित कैसी खेती करनी चाहिए, कैसे किसी चीज़ का उत्पादन करना चाहिए। हमें सभी महिलाएँ, महिलाओं से एकजुट होकर के काम करने का अवसर मिलता है।
हम सारी महिलाएँ यहाँ पे मिलजुल कर काम करते हैं और मैं महीने में भी कभी बीस दिन, कभी पच्चीस दिन, कभी चौदह दिन ऐसा रोज़गार मिल जाता है हमें यहाँ।
पहले जैसे हमने कुछ भी हमें जानकारी नहीं थी, इससे हमें जानकारी मिली। हम पहले अचार का काम नहीं करते थे, अचार बनाते हैं, जूस बनाते हैं। जब माल्टा बेकार जाते थे उन माल्टों का भी हम अब जूस बना रहे हैं। आंवला है, अदरक है, नींबू है, सब चीज़ का, किसी का अचार, किसी जूस। फिर जब ये तुलसी का काम आया तो हमने तुलसी नहीं सीख रखी थी, तो हमने भी तुलसी का उत्पाद किया। इससे हमें अच्छी जानकारी मिलती है, स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। इससे कोई भी जो भी बीमारी होती है, इस तुलसी का सेवन करने से सब बीमारी दूर हो जाती है। फिर हमें इन इसमें पैसे भी अच्छे कमाए जाते हैं और जो छोटे मोटे काम होते हैं हमने सब चीज़ इनसे, तुलसी से, ये जूस से, आंवला, अचार, खेती से, फिर हम लोग यहाँ पर आकर अपना घर का काम करके हम यहाँ पर भी कमा कमाई करते हैं। हमें मतलब यहाँ पर महीने में दो हज़ार, ढाई हज़ार, डेढ़ हज़ार ऐसे हम एक महिला कमाती है। फिर हम लोग जो आ रखे हैं अभी भी यहाँ पर ये मीटिंग के लिए, इसी काम के लिए यहाँ पर आ रखे हैं। फिर यहाँ पर भी मशीन की पूरी जानकारी हो जाती है, जिससे हम महिलाएँ आपस में मिलजुल कर पूरा काम करते हैं और पूरी अपनी समिति का ध्यान देते हैं।
हमारे यहाँ पे महिला को कृषि की जो है रीढ़ कहा जाता है, क्योंकि अधिकतर कार्य वही करती हैं। और अक्सर जो है ये सोचा जाता था कि भाई जो तकनीकी कार्य महिला नहीं कर सकती, इसलिए हमने इनको सक्षम बनाने के लिए तीन चीज़ों के ऊपर बहुत जोर दिया, जिसमें हमने लगातार प्रशिक्षण किए, एक्सपोजर किए, ट्रेनिंग्स की, एक तरफ की आप एक संगठन जब बनाते हैं तो उस संगठन को चलाते कैसे हैं, तो संगठन चलाना अपने में कला है। और साथ में ही जो जिन कार्यों को वो अपनाने जा रहे थे, जो प्राकृतिक संसाधन जो उनके हैं, जिनके आधार पे वो छोटे-छोटे अपने इनकम जनरेशन के प्रोग्राम करना चाहते थे, उसको लेके जितनी भी तकनीकी दक्षता के लगातार प्रशिक्षण जो हैं पिछले कई वर्षों से दिए जा रहे हैं, जो आज भी जारी हैं। और उसी तरीके से इवन मार्केट के साथ नेगोशिएट करना और इवन जो मार्केट में जो आप देखेंगे कि आप जो प्रोडक्ट हैं वो प्रोडक्ट जो है कि एक महिलाओं के द्वारा पैक किए जा रहे हैं, रखे जा रहे हैं, जबकि उसमें कहीं कोई ऐसा नहीं है कि कोई बड़ी कंपनी है या कोई उसका बहुत बड़ा एक बड़ा कोई फैक्ट्री लगी है जहाँ पर आपको बहुत ऑर्गेनाइज्ड वे में काम करने को मिल रहा है, बड़ी बड़ी मशीन्स हों वगैरह। परंतु बाज़ार में तो ये कोई नहीं जानता कि ये किसी गांव की महिला ने तैयार किया है कि या ये कंपनी का है, क्योंकि जब वो बाज़ार में जाता है तो वो सामना एक जैसा ही होता है वो प्रोडक्ट के साथ उनका। तो जैसे बाज़ार में हर कोई अपने प्रोडक्ट को लेकर कंपटीशन कर रहा है, तो क्यों नहीं महिलाएं जो हैं गांव से मिलके आज जो शहर के अंदर जो बाज़ार है उसका कंपटीशन कर सकें। और मुझे लगता है कि ये हमारा एक मेजर मैंडेट है कि जो ग्लोबलाइजेशन के जो इफेक्ट हैं कि आज सप्लाई चेन इस तरीके से है कि आप शहर से कोई चीज़ को गांव में कैसे बेच दो, इस तरीके की तो सारी व्यवस्थाएं मौजूद हैं, पर गांव से कोई चीज़ को कैसे शहर में आप एक अच्छे दामों पे बेच दो, ये बहुत आसान नहीं है। पर जो गांव के जो अपने प्रोडक्ट है, गांव वाले जो चीज़ बना रहे हैं, उनको कैसे हम शहर तक बनाएं, जबकि ये एक बहुत पौष्टिक आप देखें जहाँ पे वो तैयार हुई, कोई उसमें मिलावट नहीं है, कोई उसमें नहीं है, बड़े प्राकृतिक तरीके से उसको तैयार किया। तो एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि हमारे इन छोटे-छोटे संगठनों को जो बाजार के चैलेंज जो सामने आ रहे हैं उनका सामना ये कैसे करें। आने वाले समय में जो हिमालयन एक्शन रिसर्च सेंटर की जो सोच है लोगों के साथ मिलके, एक तो हम लोगों को अवेयर करना चाहते हैं वो किस तरीके से जो इस मौसम परिवर्तन के जो, जो प्रभाव पड़ रहे हैं उनका सामना वो स्वयं अपने स्तर पर कैसे करें। और जो हमारी अपनी ट्रेडिशनल जो तकनीक्स थी, जो सोच थी, हमारे जो बुजुर्गों ने, परदादाओं ने इस तरीके की चीज़ों का सामना किया था, उन चीज़ों को सामने लाओ, बड़ी कॉस्ट इफेक्टिव है, उसको लोग बड़ी आसानी से वो लेते हैं, तो उनको, उनको हम कैसे पुनर्स्थापित करें, एक हमारा मुख्य सोच ये है। और दूसरा हमें लगता है कि हम किस तरीके से कुछ ऐसी जो क्रॉप्स हैं जो कि जिनका बहुत कम असर पड़ रहा है, जैसे हमने अध्ययन किया कि बहुत सारी जितने कंदमूल वाली फल हैं उनकी साइज़ बढ़ रही है और उनको असर हो रहा है, तो हमें लगता है कि आज लगता है कि आलू की क्रॉप को अच्छा लाने की ज़रूरत है, जो और भी कंदमूल है उनको लाने की बहुत अच्छी ज़रूरत है। तो हमें लगता है कि इस तरीके की खेती को हमको प्रोवाइड, हमको आगे बढ़ाना पड़ेगा। कुछ हमारे ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर है उसको आगे बढ़ाना पड़ेगा, जिसमें कि ज़्यादा मजबूती से ज़्यादा रेजिस्टेंट है, आगे आ सकें। और सॉइल और मॉइस्चर कंजर्वेशन, क्योंकि जो सबसे बड़ा नुकसान पिछले दो साल में एक्सेसिव रेंज से हुआ है, मेरा मानना यह है कि जो हमारी जो ऊपर की लेयर थी टॉप सॉइल, वो कम से कम अगले तीस साल की चली गई है इन दो सालों में। और पहाड़ों में ये गंगा का मैदान तो है नहीं, इसकी जो टॉप सॉइल है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक दो फीट होती है, और उसमें इस तरीके लॉस होना तो हिमालय के लिए आने वाला काफ़ी संकट है। तो हमें लगता है कि ऑर्गेनिक खेती, नेचुरल खेती हमको इसलिए नहीं चाहिए कि हमको बाजार में किसी को बेचने और पैसा चाहिए। अगर हमें हिमालय की रक्षा ही करनी है और अगर हम यहाँ पे रहना भी चाहते हैं जो हमारे दादा परदादा के खेत हैं, क्योंकि ये तभी हो सकेंगे अगर इस मिट्टी के अंदर अगर जान रहेगी तभी हमारे गांव भी वहाँ टिक पाएंगे। तो हमारे लिए वैसे भी ये बहुत ज़रूरी है इस तरह की टेक्निक्स को अपनाना और आगे बढ़ाना। तो यही प्रयास एक हिमालयन एक्शन रिसर्च सेंटर का है जो आगे फ्यूचर में हमारे गांव वहाँ बसे रहें, अपने दादाओं की ज़मीनों को संभाल सकें और एक बेहतर और कुल मिला के ये कहें कि उद्देश्य तो ये है कि जो हमको हमारे परदादाओं ने दादाओं ने दिया, हम अपने बच्चों को भी वैसा दे सकें।
बोलो रुइयो बेरातड़ी कटी नेरी सोंगिया बेदिणो न जानी मेरी। रुइयो बेरातड़ी कटी नेरी सोंगिया बेदिणो न जानी मेरी। रुइयो बेरातड़ी कटी।
आपको हमारा कार्यक्रम कृषि दर्शन कैसा लगा? अपने सुझाव, प्रतिक्रियाएं एवं सवाल हमें इस पते पर भेजें। कृषि दर्शन, कमरा नंबर 10, सीपीसी दूरदर्शन, खेलगांव, नई दिल्ली एक एक शून्य शून्य चार नौ।
ये था हमारा आज का कार्यक्रम कृषि दर्शन। हमें उम्मीद है कि हमारे सभी किसान भाई इस जानकारी का फायदा उठाएंगे। हमारे कल के कार्यक्रम में भी खबरें खेती की तो होंगी ही, साथ ही होंगे मंडी भाव और भी होंगी बहुत सारी जानकारियाँ, जिनको जानने के लिए आपको जुड़ना होगा हमारे कार्यक्रम कृषि दर्शन से। फिर मिलेंगे इसी कार्यक्रम में, तब तक के लिए दीजिए अनुमति। नमस्कार।